नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पहली सोमवारी को बाबा धाम में दो लाख कांवरियों ने किया जलार्पण। श्रावण मेले की पहली सोमवारी पर बाबा धाम में भक्तों का सैलाब उमड़ पड़ा। बाबा पर जलार्पण करने आए कांवरियों की कतार बाबा मंदिर से करीब 12 किलोमीटर दूर कुमैठा स्टेडियम तक पहुँच गई। वहाँ माँ पार्वती मंदिर में जलार्पण कराने वाले भक्तों की कतार मंदिर के पश्चिम द्वार से निकालकर सनबेल बाजार होते हुए सब्जी मंडी के पार तक पहुँच गई। बता दें, इस दौरान शाम करीब सात बजे तक पौने दो लाख कांवरियों ने बाबा बैद्यनाथ पर जलार्पण कर मंगल कामना की। इधर सुबह करीब पौने चार बजे बाह्य आरघा में जलार्पण के लिए कांवरियों आपस में ही धक्का मुक्की करते दिखे। इसके बाद पुलिस ने तुरंत मोर्चा संभालते हुए कांवरियों को कतारबद्ध तरीके से जलार्पण कराने की व्यवस्था को बहाल किया। बता दें, श्रावणी मेला के प्रथम सोमवार में गर्मी को देखते हुए नगर निगम की टीम पानी के फुहारे से कांवरियों पथ को नमी करते रहे। मौसम विज्ञान केंद्र रांची ने वर्ष 2022 में Jharkhand में सामान्य मानसून वर्षा की उम्मीद जताई थी। जेठ और आषाढ़ के बाद सावन में भी औसत से कम वर्षा हो रही है। जो कयास लगाए गए थे उसके मुताबिक कम वर्षा रिकॉर्ड की जा रही है। बता दें कि Jharkhand में जैसे जैसे दिन बीत रहा है, मौसम विभाग के पूर्वानुमान के उलट राज्य के ज़्यादातर जिलों में कम बारिश की वजह से स्थिति विकट होती जा रही है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची द्वारा जारी मौसम अपडेट के अनुसार राज्य में सामान्य से 48 फीसदी कम वर्षा रिकॉर्ड की गई, जिस कारण किसानी के प्रभावित होने की पूरी संभावना है। हालाँकि कृषि विभाग के संयुक्त निदेशक मुकेश सिन्हा ने कहा है कि राज्य में अभी तक सामान्य से काफ़ी कम वर्षा रिकॉर्ड की जा रही है। अभी भी विभाग को अगले पंद्रह दिनों में अच्छी वर्षा की उम्मीद है। Jharkhand में 80 विधायकों ने की वोटिंग। सोलहवां राष्ट्रपति चुनने के लिए सोमवार को Jharkhand विधानसभा में भी वोटिंग हुई। सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक वोटिंग हुई। सबसे पहले बीजेपी विधायक अनंत ओझा ने वोटिंग की। इसके बाद विधायकों का आने का सिलसिला शुरू हुआ। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन ने वोटिंग के बाद पत्रकारों से बात करते हुए कहा है कि पार्टी के निर्णय के अनुरूप जेएमएम के सांसद और विधायक ने वोटिंग की है। इस चुनाव में एनडीए प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू और यूपीए प्रत्याशी यशवंत सिन्हा हैं। इक्कीस जुलाई को मतों की गिनती होगी, वहीं 25 जुलाई को नए राष्ट्रपति का शपथ ग्रहण भी होगा। Jharkhand की पहली महिला राज्यसभा सदस्य महुआ मांझी बनी। Jharkhand का नाम इतिहास के पन्नों में पहले से ही दर्ज है, लेकिन सोमवार को एक और नई इबारत जुड़ गई। बता दें, यह हर झारखंडी को गौरवान्वित करने वाली घटना है। इसका श्रेय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और उनकी पार्टी झामुमो को जाता है। झामुमो नेत्री और वरिष्ठ साहित्यकार डॉक्टर महुआ मांझी Jharkhand की रहने वाली पहली ऐसी महिला बन गई हैं जो राज्यसभा की सदस्य हैं। Jharkhand से अब तक कोई स्थानीय महिला राज्यसभा में नहीं भेजी गई थी।
वहीं कांग्रेस की ओर से सुश्री माबेल रेबोलो वर्ष 2006 से 12 तक सदस्य जरूर रही थी, लेकिन वह Jharkhand की स्थानीय महिला नहीं थी, वह मध्य प्रदेश के भोपाल की रहने वाली थी। Jharkhand में बिजली संकट गहराया, 600 मेगावाट तक लोड शेडिंग। नेशनल ग्रिड से सोमवार की शाम आपूर्ति बाधित होने के कारण राज्य में करीब 600 मेगावाट तक की लोड शेडिंग करनी पड़ी। इसका असर राजधानी समेत अन्य शहरों पर पड़ा है। सोमवार को राज्य की अधिकतम मांग 1800 मेगावाट थी। जानकारी के मुताबिक सोमवार को पीक आवर में नेशनल ग्रिड की फ्रीक्वेंसी 50 से घटकर उनचास पॉइंट चार हर्ट्ज हो गई। ऐसी स्थिति किसी प्रदेश द्वारा तय सीमा से अधिक बिजली लेने के कारण हुई। नेशनल ग्रिड पर संकट देखते हुए लोड डिस्पैच सेंटर ने राज्यों को तय कोटे से अधिक बिजली नहीं लेने का निर्देश दिया। वहीं स्थिति नियंत्रित करने के लिए तत्काल लोड शेडिंग आरंभ की गई है। केंद्र की तर्ज पर समाधान योजना लाएगी Hemant सरकार। केंद्रीय बिक्री कर, वैट एवं अन्य लघु कर अधिनियमों के तहत राज्य सरकार का कई उपक्रमों पर करोड़ों रुपए बकाया है, जिसकी वसूली के लिए नए सिरे से प्रयास करने की तैयारी की जा रही है। केंद्र सरकार और कुछ अन्य राज्यों में ऐसे मामलों को लेकर समाधान योजना लाई गई थी, जिसका लाभ इन सरकारों को मिला है। Jharkhand भी इसी प्रकार समाधान योजना को लाने के लिए आगामी मानसून सत्र में विधेयक पेश करने जा रहा है। बता दें, इस विधेयक के माध्यम से कुल बकाया छत्तीस सौ नब्बे करोड़ रुपए वसूलने की तैयारी है। सूचना के अनुसार इसमें से तेरह सौ पच्चीस करोड़ रुपए से संबंधित मामले विभिन्न अपीलीय न्यायालयों में विचाराधीन है। Jharkhand में कोरोना टीकाकरण की बढ़ी रफ्तार। Jharkhand में कोरोना टीकाकरण के तहत अब तक चार करोड़ से अधिक डोज की वैक्सीन लग चुकी है। रविवार को यह आंकड़ा चार करोड़ दस लाख उनचालीस हज़ार नौ सौ छप्पन पहुँच गया। इनमें पहली एवं दूसरी डोज के अलावा बूस्टर डोज भी शामिल हैं। इधर कोरोना टीकाकरण के तहत 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों के बूस्टर डोज मुफ्त लगने से राज्य में टीकाकरण में तेजी आई है। बता दें, राज्य में महज तीन दिनों में बयालीस हज़ार दो सौ पैंसठ लोगों ने कोरोना टीका का बूस्टर डोज लगवाया। इनमें तैंतीस हज़ार तीन सौ बयासी नागरिक उस आयु वर्ग के हैं जिन्हें अभी तक बूस्टर डोज निजी अस्पतालों में ही निर्धारित राशि के भुगतान पर लगाई जा रही थी। सातवीं जेपीएससी परीक्षा विवाद में चार सप्ताह बाद होगी सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत में सातवीं जेपीएससी परीक्षा में शामिल अभ्यर्थी के मार्क्स स्टेटमेंट एवं मॉडल उत्तर पुस्तिका नहीं दिए जाने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने इस मामले में जेपीएससी को जवाब दाखिल करने का भी निर्देश दिया है। मामले में अगली सुनवाई चार सप्ताह बाद होगी। इस संबंध में प्रार्थी करण सहित अन्य की ओर से हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की गई है।
अबरक क्षेत्र में बाल श्रम व ट्रैफिकिंग रोकने को जागरूकता अभियान। Jharkhand के अबरक खदान वाले क्षेत्र में बाल श्रम और बच्चों की तस्करी रोकने तथा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के बारे में जागरूक करने के लिए नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित कैलाश सत्यार्थी द्वारा स्थापित कैलाश सत्यार्थी चिल्ड्रेन फाउंडेशन व स्थानीय प्रशासन ने सोमवार को सप्ताह भर चलने वाले जागरूकता अभियान का शुभारंभ किया। बता दें, अभियान कोडरमा एवं गिरिडीह जिले में जिला बाल संरक्षण इकाई, पुलिस विभाग व रेलवे सुरक्षा बल के संयुक्त तत्वावधान में चलाया जाएगा। इस दौरान पर्चा वितरण, नुक्कड़ नाटक, गीत, जनसभा व जन चौपाल जैसे कार्यक्रमों के जरिए लोगों को जागरूक किया जाएगा। पलामू में इकतीस स्कूल का नाम उर्दू में बदला, विभाग को मालूम तक नहीं। Jharkhand में विद्यालयों का धीरे धीरे उर्दूकरण हो रहा है। बगैर सरकार और शिक्षा विभाग की अनुमति और अधिसूचना के ही नाम बदलकर उर्दू विद्यालय कर दिए जा रहे हैं। इसके बाद प्रार्थना से लेकर पढ़ाई तक के तौर तरीके में इस्लामी पद्धति अपनाई जा रही है। सिर्फ पलामू जिले में इकतीस विद्यालयों को उर्दू में बदल दिया गया है। यह आंकड़ा यूडेक्स का है। हालाँकि वास्तविक संख्या इससे भी अधिक है। यह बदलाव कैसे और किन परिस्थितियों में हुआ, इसकी सही जानकारी शिक्षा विभाग को नहीं है। मामले का खुलासा होने के बाद कारणों की जानकारी जुटाई जा रही है। हिट एंड रन मामले में 40 लाख रुपए लैप्स, जागरूकता की अभाव। Jharkhand में हिट एंड रन मामले में मृतक के परिजनों को पैसा बिना मिले ही 40 लाख रुपए लैप्स कर गया, जबकि हिट एंड रन मामले में मृतक के परिजनों को 2 लाख रुपए देने का प्रावधान है। बता दें, एक अप्रैल से मुआवजा की राशि को पच्चीस हजार से बढ़ाकर दो लाख कर दिया गया है। इसके बावजूद पाँच सालों में सिर्फ बीस मामलों में ही लोगों को मुआवजा दिया गया। 2021 में तेरह मामलों में परिजनों को मुआवजा मिला। इन तेरह मामलों में नौ लाख पच्चीस हजार रुपये का भुगतान किया गया। बीते पाँच सालों में पाँच सौ तिरसठ मामले ऐसे हैं जो हिट एंड रन केस के दायरे में आए, मगर परिजनों द्वारा रोड सेफ्टी डेवलपमेंट को आवेदन न के बराबर मिला, यानी एक प्रतिशत भी आवेदन नहीं मिला है। धनबाद में पहली बार शिव महाआरती में उमड़ा जन सैलाब। हर हर महादेव और हर हर गंगे के उद्घोष से सोमवार को धनबाद शहर गूंज उठा। बता दें, सावन की पहली सोमवार के अवसर पर Jharkhand industries and trade association की तरफ से राजेंद्र सरोवर बेकार बांध में आयोजित गंगा आरती के दौरान श्रद्धालुओं का सैलाब उमड़ पड़ा। बनारस के आचार्य रणधीर के नेतृत्व में आई टीम ने भव्य तरीके से मां गंगे की आरती की। सोलहवां राष्ट्रपति चुनाव में अंठानवे पॉइंट नौ जीरो प्रतिशत वोट। देश भर के सांसदों और विधायकों ने सत्तारूढ़ राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए के उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू और विपक्षी दलों के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा में से किसी एक को भारत के सोलहवें राष्ट्रपति के तौर पर चुनने के लिए सोमवार को मतदान किया। बता दें, भाजपा के दबदबे और बीजू जनता दल बासपा, शिवसेना और Jharkhand मुक्ति मोर्चा जैसे क्षेत्रीय दलों के समर्थन के साथ मुर्मू की वोट हिस्सेदारी लगभग दो तिहाई तक पहुँचने की संभावना है और वह सर्वोच्च संवैधानिक पद पर आसीन होने वाली आदिवासी समुदाय की पहली नेता और दूसरी महिला होगी। बेटे की गिरफ्तारी पर बोले लोबिन, सच सामने आएगा। बोरियो के जेएमएम विधायक लोबिन हेम्ब्रोम के बेटे अजय हेम्ब्रोम को पुलिस ने फर्जीवाड़ा केस में गिरफ्तार किया है। इस पर सोमवार को राष्ट्रपति चुनाव में Jharkhand विधानसभा में वोटिंग करने आए लोबिन हेम्ब्रोम ने बेटे पर लगे आरोप को सिरे से खारिज किया। कहा कि अजय हेम्ब्रोम ने चौदह वर्षों तक नौकरी की है, कहीं कोई फर्जीवाड़ा नहीं हुआ है। दुर्भावना से ग्रसित होकर कुछ लोगों ने शिकायत की है, इसकी जाँच हो रही है। जाँच के बाद सच्चाई सामने आ जाएगा। बता दें कि अजय हेम्ब्रोम पर गलत वंशावली बनाकर ईसीएल में नौकरी लेने का आरोप लगा है। सरेंडर करने की तैयारी में था नक्सली, माओवादियों ने मार डाला। सेंट्रल कमेटी के सदस्य अनल दा ने सरेंडर करने से पहले ही सब जोनल कमांडर गुलशन सिंह मुंडा उर्फ गादी मुंडा उर्फ सुभाष मुंडा की हत्या कर दी है। गुलशन पर पाँच लाख रुपए का इनाम था। हत्या के आरोपी शीर्ष नक्सली अनल दा पर एक करोड़ का इनाम है। यह जानकारी पुलिस मुख्यालय और स्पेशल ब्रांच के अधिकारियों को मिली है। हालाँकि शव बरामद नहीं होने के कारण पुलिस अधिकारियों ने इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की है। Jharkhand राज्य अराजपत्रित महासंघ 24-25 को करेगा महासम्मेलन। Jharkhand राज्य अराजपत्रित महासंघ आगामी 24-25 सितंबर को रांची में महासम्मेलन का आयोजन करेगा। इसकी रूपरेखा रांची भू बंदोबस्त कार्यालय परिसर में आयोजित बैठक में तैयार कर ली गई। इस बैठक का संचालन महासंघ के महासचिव रामाधार शर्मा ने की और अध्यक्षता साथी नवीन चौधरी ने की। बता दें, महासंघ की बैठक में यह तय किया गया कि 24-25 सितंबर को आयोजित होने वाले महासम्मेलन में सरकार के सामने स्वास्थ्य विभाग में कार्यरत सभी कर्मचारियों को नियमित करने की मांग रखी जाएगी। Jharkhand में 2.3 तो रांची में 23 फीसदी मिल रहे संक्रमित। Jharkhand में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं, वहीं जांच की गति बहुत धीमी है। राज्य में रोजाना 9000 से भी कम जांच हो रही है। वहीं आरटीपीसीआर जांच कुछ सेंटर पर ही हो रही है। यह कुल जांच का मात्र पाँच से दस फीसदी है। नब्बे से पंचानवे फीसदी जाँच एंटीजन किट से की जा रही है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार राज्य में 2.3 व रांची में 15 से तेईस फीसदी के हिसाब से संक्रमित मिल रहे हैं। रांची में छह माह में तीन हजार तिरपन डीएल सस्पेंड। वाहन चालक यातायात नियमों का उल्लंघन करने से बाज नहीं आ रहे हैं। यही कारण है कि रांची जिले में पिछले छह माह में यातायात नियमों के उल्लंघन के आरोप में कुल तीन हजार तिरपन लोगों के ड्राइविंग लाइसेंस सस्पेंड किए गए। असुरक्षित ड्राइविंग, ओवरलोडिंग और बिना हेलमेट गाड़ी चलाने सहित अन्य यातायात नियमों के उल्लंघन पर यह कार्रवाई की गई है।
ट्रैफिक विभाग की अनुशंसा पर जिला परिवहन कार्यालय ने यह कार्रवाई की है। बता दें, सबसे अधिक ओवरलोडिंग के मामले में डीएल सस्पेंड किए गए हैं। ओवरलोडिंग में सोलह बिना वाहन हेलमेट के चलाने पर तेरह सौ नौ और असुरक्षित वाहन चलाने पर अंठानवे व अन्य नियमों के उल्लंघन पर दो लोगों के डीएल सस्पेंड हुए हैं। रामगढ़ के कुज्जू में डेढ़ करोड़ का गांजा बरामद। रामगढ़ के कुज्जू ओपी क्षेत्र से पुलिस ने करीब डेढ़ करोड़ का गांजा बरामद किया है। पुलिस ने इस मामले में ट्रक के चालक और खलासी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। इस बात की जानकारी एसपी पीयूष पांडे ने दी। बता दें, एसपी श्री पांडे ने पत्रकार से बात करते हुए कहा कि गुप्त सूचना के आधार पर मांडू थाना कुजू ओपी क्षेत्र के एनएच तैंतीस स्थित हेसागढ़ के समीप अभियान चलाकर पुलिस ने 10 चक्का ट्रक को रोककर छानबीन की। पंचखेरो जलाशय हादसे में छह सौ बरामद। Kodarma जिले के मरकच्चो प्रखंड मुख्यालय स्थित पंचखेरो जलाशय में हुए नौका हादसे में आठ लोग डूब गए थे। डूबे लोगों के शव की बरामदगी के लिए एनडीआरएफ की टीम सुबह छह बजे से रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही है। अब तक कुल छह सौ बरामद किए जा चुके हैं। डूबे लोगों में से सीताराम यादव, सेजल कुमारी, अनिल, राहुल कुमार और शिवम कुमार के शव को निकाला जा चुका है। बता दें, एनडीआरएफ की ओर से रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। मंगलवार को दिल्ली जाएगा बैलेट बॉक्स, 21 को मतगणना। राष्ट्रपति चुनाव के तहत सोमवार को हुए मतदान के बाद बैलेट बॉक्स विधानसभा स्थित स्ट्रांग रूम में रखा गया है। वहां सुरक्षा की चौबीस गुना सात व्यवस्था की गई है। भारत सरकार के अपर सचिव सह प्रेक्षक डॉक्टर राजेंद्र कुमार की निगरानी में न केवल मतदान हुआ, बल्कि उनकी देखरेख में ही बैलेट बॉक्स स्ट्रांग रूम में रखा गया है। सुरक्षा के बीच बैलेट बॉक्स मंगलवार को दिल्ली भेजा जाएगा। वहीं 21 जुलाई को मतगणना होगी। जन्म मृत्यु प्रमाण में लापरवाही पर अधिकारी होंगे दंडित। राज्य ग्रामीण विकास संस्था के हेलल स्थित सभागार में सोमवार को दो दिवसीय राज्य स्तरीय जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण प्रशिक्षण सह कार्यशाला का शुभारंभ हो गया। मौके पर सभी जिलों से जिला सांख्यिकी पदाधिकारी सह अपर जिला रजिस्ट्रार, नगर निगम के अधिकारी, सरकारी अस्पतालों व मेडिकल कॉलेजों के रजिस्ट्रार मौजूद रहे। योजना एवं विकास विभाग के अर्थ एवं सांख्यिकी निदेशालय के इस योजना में बतौर मुख्य अतिथि पहुँचे विभागीय सचिव राहुल शर्मा ने कहा कि आज भी जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र बनाने वाले लोगों को बहुत सी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। ये प्रमाण पत्र कैसे सरल व सहज तरीके से बने, इस पर सबको ध्यान देना होगा।
दिल्ली से सहयोगी संघ मनोज पासवान गिरफ्तार। Jharkhand और बिहार के कुख्यात अपराधी मनोज पासवान उर्फ कैलू पासवान को चतरा जिला पुलिस ने एक सहयोगी के साथ गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस की स्पेशल टीम ने दोनों को दिल्ली से गिरफ्तार किया है। उनके पास से पाँच अवैध देसी पिस्टल, 0.315 बोर का बारह कारतूस मिले हैं। कैलू पासवान के खिलाफ Jharkhand और बिहार के विभिन्न जिलों में उनतीस मामले दर्ज हैं। गौ माता की सेवा करने वाले भाग्यशाली होते हैं, मंत्री बादल। राज्य के कृषि एवं पशुपालन मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि गौ सेवा बड़ा ही कठिन परिश्रम वाला कार्य है। इस काम को वही कर सकता है जिसमें गौ माता के लिए भक्ति हो। लोग गाय का पालन करते हैं और दूध पीते हैं। जब गाय बूढ़ी हो जाती है और दूध नहीं देती है तो इसको बेच देते हैं। यह बहुत गलत बात है। ये लोग बड़े ही भाग्यशाली हैं जिनको गौ माता की सेवा करने का मौका मिलता है। उन्होंने गौशाला को मिलने वाली अनुदान की राशि को लेकर बताया कि विभागीय झंझट और कागजी कार्रवाई को कम से कम किया जाएगा, जिससे गौवंश को खुराक की राशि गौ सेवा आयोग से जल्द से जल्द प्राप्त हो सके। जोहार परियोजना से किसानों के लिए अस्थायी व्यवस्था होगी। Jharkhand ग्रामीण विकास विभाग के स्टेट लाइवलीहुड प्रमोशन सोसाइटी की ओर से जोहार परियोजना आरंभ की जा रही है। विश्व बैंक के सहयोग से आरंभ होने वाली परियोजना का उद्देश्य Jharkhand की ग्रामीण आबादी के लिए कृषि समेत अस्थायी आजीविका की व्यवस्था करना है। इसके जरिए सखी मंडल के सदस्यों तक कृषि उपकरण की पहुँच बढ़ाई जाएगी। वहीं कृषि उपकरणों की अधिक उपयोगिता के संबंध में जागरूकता के लिए हर संभव प्रयास होगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi news फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।